करनाल जिले में 45 वर्ष की आयु के लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने का कार्य शुरू हो गया है। बताया जा रहा है कि करीब 4 लाख लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई जानी है। करनाल के उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने बताया कि 1 अप्रैल से 45 वर्ष की आयु पूरी कर चुके लोगों को कोरोना का टीका लगाया जाएगा। इसके लिए जिले के 100 सरकारी व प्राइवेट स्वास्थ्य केंद्रों पर व्यवस्था की गई है। जिले के करीब 4 लाख लोगों को यह टीका लगाया जाएगा। इसके लिए लोगों को टीका लगवाने के लिए जागरूक किया जाएगा। बीडीपीओ को इस अभियान में अधिक से अधिक लोगों को टीकाकरण करने की जिम्मेदारी दी गई है। उपायुक्त वीरवार को लघु सचिवालय के सभागार में कोविड 19 टास्क फोर्स की बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी फिर से पैर पसार रही है। जिला में पॉजिटिव केसों की संख्या लगातार बढ़ रही है। वहीं उन्होंने जिला की जनता से अपील की है कि वे कोविड के नियमों की पालना करें, मास्क लगाकर घर से बाहर निकले, दो गज की दूरी बनाए रखें और सैनिटाइजर का प्रयोग करें। उन्होंने कहा कि पुलिस द्वारा प्रतिदिन करीब 400 चालान बिना मास्क के लोगों के काटे जा रहे हैं। अब तक चालान के रूप में करीब तीन करोड़ रुपए वसूल किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि लोगों को चाहिए कि वे अपने व दूसरों के बचाव के लिए सहयोग करें। Civil surgeon doctor Yogesh Sharma ने बताया कि जिला में कोरोना का प्रकोप बढ़ रहा है। अब तक 171 लोगों की मृत्यु हुई है, जिनमें से शहरी क्षेत्र के 103 व ग्रामीण क्षेत्र के अड़सठ लोग शामिल हैं। जिला में अब 16 कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं तथा एनडीआरआई में कोविड के लिए केयर स्टेशन भी स्थापित कर दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि प्रतिदिन जिला में 2000 के लगभग टेस्ट किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि टीकाकरण का समय सुबह 9 बजे से रात 8 बजे तक सीएचसी व सामान्य अस्पतालों में किया जाएगा। उन्होंने जिला की जनता से अपील की कि वे कोरोना के लक्षण दिखने पर अपना टेस्ट जरूर करवाएं। छोटी सी लापरवाही से किसी दूसरे व्यक्ति के जीवन को खतरा हो सकता है। उपायुक्त ने बताया कि कोविड के केसों में कमी लाने के लिए मंडियों में सैनिटाइजर, मास्क व सैंपलिंग की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने कहा कि बसों में यात्रियों के लिए भी मास्क लगाना जरूरी है। इसके लिए बस कंडक्टर और ड्राइवर की जिम्मेवारी रहेगी। उन्होंने कहा कि बाजार में व्यापारियों, दुकानदारों से बातचीत की जाएगी कि वह अपनी दुकानों पर भीड़-भाड़ ना होने दे, ग्राहक मास्क लगाकर आए। उन्होंने कहा कि बाजार की चेकिंग की ड्यूटी मजिस्ट्रेट को प्रतिदिन 10 दुकानें चेक करने के निर्देश दिए गए हैं।
आज कोविड टास्क फोर्स की हमने मीटिंग की है, उसमें हमने चर्चा की कि करनाल ज़िले में विशेषकर कोविड केसेस का जो फैलाव है वो ज़्यादा है, ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, किस तरीके से उसको रेगुलेट किया जाए। तो एक तो हमने कोविड केयर सेंटर फिर से शुरू कर दिया है, जिस पे जो माइल्ड सिम्टोमेटिक पेशेंट्स हैं उनको रखा जाएगा। एनडीआरआई में कल की भवन में ये शुरू किया गया है। दूसरा जो हमारा वैक्सीनेशन है, 45 साल से ऊपर के लोगों पे भी लागू हो गया है। हर मंडे को हम वैक्सीनेशन डे मना रहे हैं। हर मंडे हम टारगेट करेंगे 20 से पच्चीस हज़ार लोग वैक्सीनेट हों। और इसके अलावा भी रोज़ाना डे, डेली बेसिस पे हमारा वैक्सीनेशन चल रहा है। मास्क की एनफोर्समेंट हम बढ़ा रहे हैं, लगभग 400 के करीब की चालानिंग हम रोज़ाना कर रहे हैं। इसके अलावा जो बैंकेट हॉल्स हैं, जो शॉपकीपर्स हैं, उनकी मीटिंग भी जल्दी हम लेंगे और वहाँ पे भी हम इसकी एनफोर्समेंट करेंगे कि लोग मास्क भी पहने, सैनिटाइज़र का भी इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करें।
अब तक कितने लोगों के चालान और कितनी राशि के चालान हो चुके
और डेली के लगभग 2 लाख अमाउंट के चालान हम कर रहे हैं। मेरे ख्याल से अभी जो टोटल फिगर है हमारी लगभग 3-4 करोड़ से ज़्यादा के चालान हम कर चुके हैं। और लोगों से मैं अपील करूंगा, आग्रह करूंगा कि जो कोविड प्रोटोकॉल्स हैं उनका पालन करते रहें, क्योंकि ये जो लहर है कोविड की, जो थर्ड वेव अभी आई है, ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक अभी लग रही है कि होगी और नंबर ऑफ़ केसेस भी काफ़ी अचानक से बढ़े हैं। तो अगर हमने प्रिकॉशंस नहीं रखी तो आगे समस्या उत्पन्न हो सकती है।
सर पैंतालीस साल की उम्र के लोगों को भी वैक्सीनेशन किया जाए, क्या करेंगे अपील लोगों से क्या?
सबसे अपील करेंगे खुद अपने नियर बाई सेंटर्स में जा कर के वैक्सीनेशन कराएं। पूरे ज़िले में सौ के आसपास वैक्सीनेशन केंद्र बनाए गए हैं। जितने भी हेल्थ डिपार्टमेंट के C H Cs, P H Cs और सब सेंटर्स हैं, वहाँ पे हर जगह पे वैक्सीनेशन होगी। तो और हमारे जो block development and panchayat officers हैं वो इसको फैसिलिटेट करेंगे। तो हर एक इंसान जो पैंतालीस साल से ऊपर है वो अपने नियर बाई हेल्थ सेंटर में जा कर के खुद को वैक्सीनेट कराए।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।